थंबनेल देख के अगर आपने वीडियो ओपन किया है तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप भी उस मानसिकता या दुविधा में हैं कि Short Notes कैसे बनाए जाएं। Short Notes कंपटीशन के गलियारों में सबसे ज्यादा बोले जाने वाला शब्द दैट इज Short Notes कैसे बनाएं, क्यों बनाएं? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Short Notes बनाने का पर्पज क्या है। So hello dear aspirants, welcome to AEC Plus, digital platform of advanced engineering classes. मैं अभिषेक श्रीवास्तव आपके सामने लाया हूं क्या Short Notes कैसे बनाए जाएं। पहले आप जानिए कि पर्पज क्या है Short Notes बनाने का। Short Notes है क्या? आपने जो पढ़ाई की है उसको अपने शब्दों में ऐसे बयां कर लेना, ऐसे नोट डाउन कर लेना कि जब आप उन शब्दों को देखो, उस लिखावट को देखो, तो पूरा चैप्टर आपके माइंड में एक फ्लो या वीडियो या पिक्चर के जैसे फ्लो करने लगे, उसको बोलते हैं Short Notes. तो आपको रिवाइज करना या रिकॉल करना उस चीज के लिए अगर आपको कहीं छोटे-छोटे फॉर्म में चीजें लिखनी पड़े, उस चीज को क्या बोलोगे आप? Short Notes बोलोगे। क्लियर बात है? उसको क्या बोलोगे? Short Notes बोलोगे। तो ये आपका पर्पस है Short Notes बनाने का। सर तो छोटा छोटा लिख देना Short Notes है क्या? नहीं। अगर आपके माइंड में ये है कि आपने पूरा नोट्स उठाया, उसको छोटा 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 फॉर्म में Short Notes <clears throat> मतलब बोल, लिख दिया, उसको बोल दिया Short Notes है, ऐसा नहीं है। तो ये तो वो हुआ जब एग्जाम टाइम आप जाते हो जेरोक्स वाले के पास एक पेज देते हो कि तो इसको कंसाइज करके दे दो, तो वो भी समझ जाता है कि आप किस लिए इसको लेके जा रहे हो, आप फील कर पा रहे हो कि आपने छोटा छोटा क्यों कराया था उस पेपर को। क्लियर? लेकिन ये Short Notes नहीं है। Short Notes का दूसरा नाम है पावर नोट्स। ये वो पावर है नोट्स का जिससे आप पूरे पूरे आपके जो नोट्स हैं उसको रिवाइज कर सको जो आपने एक चैप्टर में बनाए हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि Short Notes कैसे बनाना चाहिए, क्या साइंटिफिक तरीका है Short Notes बनाने का। तो साइंटिफिक रीजन यही है Short Notes बनाने का कि आपके माइंड में सब कुछ एक फ्लो में दौड़ने लगे। तो आप कैसे ये बना सकते हो Short Notes, तो आज हम यही देखेंगे कि Short Notes कैसे बनाएं। सबसे पहले आपको पूरा चैप्टर या टॉपिक जो आप पढ़ रहे हो, एक पूरा एक सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट का पूरा चैप्टर आप क्या करो, पढ़ो, अच्छे से तसल्ली से बैठ के पढ़ो। जब आपने वो पूरा चैप्टर पढ़ लिया, जब आपने वो पूरा चैप्टर पढ़ लिया, उसके बाद उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी आपकी स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड क्या पीवाई क्यूज हैं, जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, उस उन पेपर्स को देखिए और उसको एनालाइज करो। उनको सॉल्व कर लिया आपने, उसको सॉल्व करने के बाद आपको पता चलेगा कुछ ऐसी चीजें हैं जो क्वेश्चन के थ्रू आप कवर कर रहे हो और नोट्स में नहीं थी, उनको भी एक जगह आपने देख लिया। क्लियर? अब उसको और जो आपने चैप्टर पढ़ा है उसको कंसाइज फॉर्म में आपको लिखना है, हर एक फैक्ट को लिखना है, हर एक फैक्ट को लिखना है और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके इंपॉर्टेंट फॉर्मूले सब कुछ उसमें लिख लेना है। क्लियर? उसके बाद क्या, उसके बाद आपको दो या तीन पेजेस छोड़ देने हैं ताकि कभी और ऐसी चीजें जो आपको उस टॉपिक से रिलेटेड मिलती हैं तो आप उसको नोट डाउन कर सको। सर ये तो मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया, आपको एक शॉर्ट नोट बनाना कैसे है। अब शॉर्ट नोट में सर होता क्या क्या है, तो शॉर्ट नोट में सबसे पहले क्या, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक सब्जेक्ट है, मैं civil engineering की अगर बात करूं, वैसे तो ये ये जो वीडियो है जनरल वीडियो है, कोई भी नीट, आईआईटी, जेईई कुछ भी जो भी बच्चा पढ़ना चाह रहा है, सिविल इंजीनियर, mechanical engineer, सब कुछ जो पढ़ाई कर रहे हैं कंपटीशन में, उनके लिए पूरा एक तरीका है शॉर्ट नोट बनाने का। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एक सब्जेक्ट है सॉइल मैकेनिक्स, क्लियर, आपके पास एक सब्जेक्ट है सॉइल मैकेनिक्स, तो आप क्या करिए, शॉर्ट नोट्स सबसे पहले किस चीज में बनाओगे आप, शॉर्ट नोट आप एक कॉपी में बनाओगे, ना कि पेजेस में। क्या कॉपी में बनाओगे? स्पाइरल कॉपी यूज करो, स्पाइरल कॉपी यूज करो, या फिर पेजेस में आप नहीं बनाओगे, स्पाइरल कॉपी यूज की। आपने जैसे एक सब्जेक्ट लिया सॉइल मैकेनिक्स, उस कॉपी में जैसे 200 पेज हैं तो 200 पेजेस में पूरा जो भी आपकी ब्रांच है आपके सारे सब्जेक्ट उसमें आ जाने चाहिए। क्लियर है? तो सॉइल मैकेनिक्स सब्जेक्ट स्टार्ट किया, सॉइल मैकेनिक्स का पहले इंडेक्स आपको पहले पेज में लिख लेना है। इंडेक्स बोले तो क्या, उसमें आपको पूरे चैप्टर्स के नाम लिख देने हैं। तो इससे क्या होगा, जब भी आप वो कॉपी उठाओगे, एक नजर मारो, मारोगे, आपको पता चल जाए कि ये ये चैप्टर्स मुझे पढ़ने हैं। क्लियर? तो उसमें आपके पास पूरे चैप्टर्स हो गए। क्लियर? चैप्टर एक बार में देख लिए। अब जब आप शॉर्ट नोट्स बनाने जाओगे, जैसे चैप्टर नंबर फर्स्ट, तो चैप्टर नंबर फर्स्ट में क्या-क्या पढ़ना है उसका इंडेक्स आपके पास होना चाहिए। सबसे पहले इंडेक्स ऑफ ईच चैप्टर आपको बना लेना है। इंडेक्स बना लिया आपने कि मुझे ये टॉपिक, ये टॉपिक, ये टॉपिक, टोटल पंद्रह टॉपिक हैं, इन पंद्रह टॉपिक में मेरा पहला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ये आपका काम है, ये आपने कर लिया, क्लियर बात, ओके। उसके बाद क्या, इंडेक्स जो बना लिया उसके बाद आप लिखोगे उसमें फैक्ट्स, और जो भी फैक्ट्स लिखोगे तो लंबे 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 स्टेटमेंट्स नहीं लिखने आपको, आपको पॉइंटर्स यूज करना है। शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए आपको पॉइंटर्स यूज करना है। दूसरा, आप माइंड मैप्स या फ्लो चार्ट या डायग्राम्स को यूज कर सकते हो, ये बनाना है। जो चीजें आपके माइंड में देखने में अच्छी लगेंगी, दीपिका पादुकोण स्क्रीन पे लगा देता, अगर मैं नहीं आता तो आप अभी बैठ के अच्छे से मस्त देख रहे होते और खुश भी हो रहे होते। आप दूसरे जेंडर की, मैं जेंडर स्पेसिफाई क्यों करूं, अगर ऋतिक रोशन होता तो आप भी देख रहे होते, लेकिन अभी क्या है आपके सामने अगर मैं बोलूं अच्छी अच्छी चीजें अगर सामने लगाऊं तो देखोगे, तो आपके शॉर्ट नोट्स भी ऐसे ही होने चाहिए कि जो चीज आपको देखने में आकर्षित करे कि यार पढ़ाई भी कर रहे हो तो मजा आना चाहिए, यार वाह यार क्या तो मैंने लिखा है ऐसा। तो आप माइंड मैप्स बनाइए, आप फ्लो चार्ट डायग्राम्स बनाइए, क्लियर। पॉइंटर्स के फॉर्म में लिखिए, बड़े बड़े स्टेटमेंट नहीं लिखना है, क्लियर। उसके बाद क्या, आपको जो लैंग्वेज यूज करनी है वो अपनी लैंग्वेज होनी चाहिए, अपनी ओन लैंग्वेज। तो ऐसा पढ़ाओ, ऐसा लिखो उसको कि कोई ये पढ़ ही ना पाए। आपके शॉर्ट नोट्स है ना, पर्सनल चीज है आपकी, कोई नहीं पढ़, पढ़ पाए, आपको समझ में आना चाहिए, वैसी लैंग्वेज में लिख लो, छोटा छोटा लिख लो, क्लियर। उसके बाद आपको clean, colourful and concise note बनाने हैं। कलरफुल मतलब आप चार प्रकार के पेन यूज करो, नीला, हरा, लाल, पीला, सारे पेन यूज करो। उसमें आप क्या करो, और एक हाईलाइटर यूज करो, और हाईलाइटर एक या दो कलर का यूज करो उसमें क्या, और उस उससे आप फॉर्मूला लिख लिए, जो भी लिखा आपने उसको आप क्या कर सकते हो, उसको हाईलाइट कर सकते हो। क्लियर बात, ओके। पेन यूज करो और उसको डिफाइन करो कि हेडिंग लिखूंगा तो लाल पेन से लिखूंगा, कोई भी क्वेश्चन लिखूंगा तो ब्लैक पेन से लिखूंगा। ये सब आप डिफाइन कर लो अपने अंदर, तो आपको बस आदत हो जाएगी कि ब्लैक पेन से लिखा है तो आपने ये देख लो कि ये अच्छा, ये पीवाईक्यू से मैंने लिया था, पीवाईक्यू में ये टॉपिक मिला था, इसलिए मैंने इसको ब्लैक पेन से लिख दिया है। क्लियर बात, ओके। ऐसे आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट बनाना है। सर इंडेक्स कैसे बनाऊं, तो मैं आपको लेके आया हूं जो मैंने शॉर्ट नोट कभी बनाए थे तो उनके मैं उनको मैं लेके आया हूं। देखो ये एक पूरा चैप्टर है, इस चैप्टर में मुझे इतने टॉपिक्स पढ़ने हैं। पहला पेज मेरे शॉर्ट नोट्स का यही होना चाहिए कि ये ये मैंने मेरे को पढ़ना है, इसके अलावा एक भी चीज नहीं है जो मुझे पढ़नी है। तो आप कभी भी कोई भी चैप्टर पढ़ोगे उसके पहले आपको ये पढ़ लेना है, आपको पता चल गया क्या कि ये ये पढ़ना है, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं पढ़ना। तो जब आपने ये देखो, ये दो दो चैप्टर्स हैं, एक पेज में मैंने उसके क्या लिख लिए, इंडेक्सेस लिख लिए लिख लिए। उसके बाद तो आप कॉन्फिडेंस हो गया कि इतने टॉपिक पढ़ के मेरा एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद शॉर्ट नोट्स आप बनाओ, तो शॉर्ट नोट्स आप बनाओ, देखो ऐसे आप कर सकते हो। अब ये पेजेस नहीं है, ये मेरी कॉपी के डिफरेंट डिफरेंट पेजेस की फोटो है। ये देखो आप स्पाइरल यहां पर देख सकते हो, ये देखो स्पाइरल आप देख सकते हो, ये मेरी कॉपी के पेजेस हैं। क्लियर है, ओके। तो ऐसे आप बॉक्सेस का यूज करिए, कलर पेन्स का यूज करिए, डायग्राम्स का यूज करिए बनाने के लिए शॉर्ट नोट्स। ये भी देखो, ये क्या किया मैंने, एक पेज है, एक ए फोर साइज को उसको ऐसे फोल्ड किया, एक साइज दूसरे साइड, ये आपको फोटो लाया हूं, ये एक पूरा चैप्टर मेरा कंप्लीट हो गया। इसमें मैंने छोटी से छोटी चीज यूज की। अब मैंने आपको जब बोला फॉर्मूला लिखना है, जैसे आपने देख आप देख रहे हो कि ये एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ये एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, ठीक है, ये एक फॉर्मूला लिखा है, ठीक है। आपको क्या करना है, इस फॉर्मूला में कुछ भी जो भी चीजें जैसे यूज हो रही हैं, फॉर एग्जाम्पल जो भी लेटर्स यूज हो रहे हैं वो आप जब पढ़ाई कर रहे होगे ना तब तक तो याद रहता है, बाद में आप भूल जाते हो कि जैसे आपने लिखा फॉर एग्जाम्पल डिफ्लेक्शन, ये आप लिख रहे हो क्या, delta L is equals to P L upon A, P L upon A, ये आपने लिखा, अब भूल गए आप पी क्या है, तो आप वहां अपनी छोटी राइटिंग में लिखो कि पी लोड है, एल लेंथ है, ए एरिया है, ई इलास्टिक मॉडुलस है। एक एग्जांपल दे रहा हूं, आप छोटे छोटे उसमें कंसाइज फॉर्म में लिख दो ताकि जब बाद में कभी आप रिवाइज करो तो ऐसा ना लगे कि अरे मेरे शॉर्ट शॉर्ट नोट्स आउटडेट हो गए, मुझे याद ही नहीं रहता है कुछ। तो छोटा छोटा सब कुछ आप उसमें लिख लो कि एक बार पढ़ो और सब कुछ चीजें क्या हो जाएं, सब कुछ आपको याद आ जाए। तो शॉर्ट नोट्स आपको ऐसे बनाने हैं कि उसको देखते साथ आपके माइंड में पिक्चर चलनी चलनी चाहिए कि मैंने ये ये पढ़ा था। क्लियर बात? ओके, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपटीशन इतना ज्यादा है कि आपके लिए ये चीजें जरूरी हो गई हैं कि शॉर्ट नोट्स बनाना, इसलिए क्योंकि रिवाइज करना बहुत आसान है। इतना ज्यादा हो जाता है सिलेबस कि रिवाइज करना, अब इतनी सारी किताबें रख रख दें आपको कैसे याद कर पाओगे, इतने सारे नोट्स हैं, आप डर के मारे पढ़ोगे भी नहीं कि मुझे रिवीजन करना है, और वहीं आपको 100-200 पेज की अगर कॉपी रहेगी तुरंत उठाओगे और रिवाइज कर दोगे। तो ये माइंड से खेलना है, इसलिए शॉर्ट नोट्स आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज्यादा सिलेबस कवर करना है। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं आपके साथ जुड़ा रहूंगा, आप जुड़े रहिए। ये एईसी की टीम आपके लिए काम कर रही है, आपके लिए हम हम खड़े हुए हैं, इसलिए आप हमसे जुड़े रहिए। Clear? So this is Abhishek Srivastava signing off with this session. Take care, good bye.